Hello everyone, a very good morning and welcome to BYJU'S Government Exam Prep. This Day In History की सीरीज में आज हम 23 October अर्थात 23 अक्टूबर के इतिहास के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज का हमारा सबसे पहला पॉइंट है एक फुटबॉल प्लेयर से रिलेटेड। ये फुटबॉल प्लेयर है एडसन एरेंतेस नेसिमेंटो। इनका निकनेम है पेले। तो पेले जो है वो वर्ल्ड फेमस फुटबॉल प्लेयर हैं और उनका 1940 में आज के दिन जन्म हुआ था। World famous football player Edson Arantes Nascimento from Brazil was born. Brazil के विश्व प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी एडसन एरांतेस नेसिमेंटो का जन्म हुआ था। तो आपको ध्यान रखना है कि इनका निकनेम पेले है, इन्हें पेले के नाम से भी जाना जाता है। ये ब्राजील से थे और आज के दिन इनका जन्म हुआ था और इनका संबंध है फुटबॉल के खेल से। ये वर्ल्ड फेमस फुटबॉल प्लेयर हैं और ये अपने समय के काफ़ी ही ज़्यादा फेमस फुटबॉल प्लेयर हैं और साथ में ये बोला जाता है कि ये पॉसिबली अपने समय के पूरे विश्व में बेस्ट प्लेड एथलीट थे। पेले वो व्यक्ति हैं जो ब्राजीलियन नेशनल टीम का पार्ट थे और ब्राजीलियन नेशनल टीम का पार्ट रहते हुए उनके द्वारा वर्ल्ड कप चैंपियनशिप जो है उसे 3 बार जीता गया। इनके द्वारा वर्ल्ड कप चैंपियनशिप फुटबॉल से संबंधित जीती गई थी 1958 में, 1962 में और 1970 में। 1958 में जब उनके द्वारा वर्ल्ड कप चैंपियनशिप पहली बार जीती गई थी तब वे मात्र 17 वर्ष के थे और उस समय पेले जो हैं वो यंगेस्ट एवर विनर बन गए थे वर्ल्ड कप के। इसके साथ ही पेले जो हैं उन्हें कई बार ब्लैक पर्ल भी बोला जाता है। हमने देखा कि ये ब्राजील से थे और इन्हें ब्राजील का नेशनल हीरो माना जाता है और इन्हें ब्लैक पर्ल के नाम से भी ब्राजील में जाना जाता है। तो आपको ध्यान रखना है पेले को ब्लैक पर्ल नाम से भी ब्राजील में जाना जाता है। पेले वो व्यक्ति हैं जिनके द्वारा इंटरनेशनल पीस अवार्ड भी जीता गया है 1978 में। इसके साथ ही 1980 में इनको एथलीट ऑफ द सेंचुरी का खिताब दिया गया था फ्रेंच स्पोर्ट पब्लिकेशन के द्वारा। इसके साथ ही उन्हें यही खिताब अर्थात एथलीट ऑफ द सेंचुरी का खिताब 1999 में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा भी दिया गया था। साथ ही ब्राजील के जो प्रेसिडेंट थे उनके द्वारा पेले को नेशनल ट्रेजर डिक्लेयर किया गया था। इसके साथ ही सन 1995 में पेले को मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स अपॉइंट किया गया था ब्राजील के द्वारा। इसके अलावा 1992 में पेले को यूएन के द्वारा ambassador for ecology and environment appoint किया गया था और इसके साथ ही बाद में उन्हें यूनेस्को का गुडविल एम्बेसडर भी अपॉइंट किया गया था। भारत से भी कई ऐसी पर्सनैलिटी है जिन्हें यूनेस्को का गुडविल एम्बेसडर पहले अपॉइंट किया गया है, जिसमें प्रियंका चोपड़ा, अमिताभ बच्चन इस प्रकार के नाम आते हैं। तो ऐसे ही ब्राजील से पेले को यूनेस्को गुडविल एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था यूनेस्को के द्वारा। तो इस तरीके से पेले के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल है, ये आपको याद रखनी है और ये आपसे एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। इसके बाद में हिस्ट्री ऑफ 23 अक्टूबर के नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं हम। ये है 1943 में सुभाष चंद्र बोस से संबंधित। तो सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज की झांसी की रानी ब्रिगेड जो है उसकी सिंगापुर में स्थापना की थी 1943 में आज के दिन। तो यहाँ पर हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में चर्चा करेंगे और साथ ही आज़ाद हिंद फौज के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत करते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था 23 जनवरी 1897 में। इनका जन्म हुआ था कटक में, जो कि उड़ीसा में स्थित है। तो आपको ध्यान रखना है, सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था उड़ीसा में। सुभाष चंद्र बोस जो है वो एक क्रांतिकारी नेता थे और उनका लक्ष्य था भारत को आज़ादी दिलाना और अंग्रेजों से भारत की मुक्ति के लिए वो किसी भी कीमत पर समझौता नहीं करना चाहते थे। सन 1938 में सुभाष चंद्र बोस को इंडियन नेशनल कांग्रेस अर्थात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो थी उसका अध्यक्ष चुना गया था। तो 1938 तक सुभाष चंद्र बोस जो है उनके द्वारा कांग्रेस के साथ में काम किया गया। शुरू-शुरू में वो महात्मा गांधी के साथ में देश की आज़ादी के जो आंदोलन थे उसमें शरीक हुए थे, लेकिन बाद में मतभिन्नता के चलते 1939 में सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी और कांग्रेस से अलग हो गए थे और 1939 में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो आपको ध्यान रखना है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। और आपको ये ईयर ध्यान रखना है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी 1939 में। इसके साथ ही सुभाष चंद्र बोस से संबंधित कुछ नारों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिए गए प्रसिद्ध नारे थे, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। इसके साथ ही जय हिंद का नारा भी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया है और इसके अलावा दिल्ली चलो का जो नारा है वो भी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। तो ये कुछ महत्वपूर्ण नारे हैं जो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। इसके अलावा बाद में ये देखा गया कि जब द्वितीय विश्व युद्ध का समय चल रहा था तो सुभाष चंद्र बोस जो हैं वो 1941 में जर्मनी चले गए थे और जर्मनी से उनके द्वारा भारत की स्वतंत्रता के लिए कार्य किया गया। इसके बाद में सन 1943 में भारतीय स्वतंत्रता लीग का नेतृत्व करने के लिए ये सिंगापुर आए थे और वहां पर इनके द्वारा आजाद हिंद फौज का पुनर्निर्माण किया गया था। तो आपको ध्यान रखना है सुभाष चंद्र बोस के द्वारा आजाद हिंद फौज का पुनर्निर्माण किया गया था, स्थापना नहीं की गई थी आजाद हिंद फौज की सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। तो हम अगर यहाँ पर आजाद हिंद फौज की बात करें तो आजाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी 1942 में मोहन सिंह के द्वारा। ये नाम आपको ध्यान रखना है, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना के लिए स्टूडेंट्स को कई बार कंफ्यूजन रहता है सुभाष चंद्र बोस, मोहन सिंह और रासबिहारी बोस के बीच में। तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी मोहन सिंह के द्वारा। The army was first form in 1942 under Mohan Singh. इसके बाद में रासबिहारी बोस के द्वारा एक समारोह में आज़ाद हिंद फौज की जो कमान है उसे सुभाष चंद्र बोस को सौंप दिया गया था और सुभाष चंद्र बोस के द्वारा आज़ाद हिंद फौज का पुनर्निर्माण किया गया। और इसके बाद में सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज के जो सर्वोच्च सेनापति की हैसियत है उससे स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार बनाई थी। ये जो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार बनाई गई थी, इसे जर्मनी, जापान, फिलीपींस, कोरिया, चीन, इटली, आयरलैंड इस सहित कई नौ देशों ने मान्यता दी थी। इसके साथ ही यहाँ पर आपने देखा कि सुभाष चंद्र बोस जो है उन्हें नेताजी के नाम से जाना जाता था और सुभाष चंद्र बोस जिन्हें नेताजी के नाम से जाना जाता था वो अपने समय से काफी आगे की सोच रखते थे और इन्होंने आजाद हिंद फौज में महिला रेजिमेंट का गठन किया था। ये महिला रेजिमेंट थी रानी झांसी ब्रिगेड या रानी झांसी रेजिमेंट और इस रेजिमेंट का जो कैप्टन बनाया गया था वो बनाया गया था लक्ष्मी स्वामीनाथन को। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है आजाद हिंद फौज का जो महिला रेजिमेंट था, जो वुमेन रेजिमेंट था, जिसका नाम था रानी झांसी ब्रिगेड या रानी झांसी रेजिमेंट, उसकी कैप्टन थी लक्ष्मी स्वामीनाथन। तो यहाँ पर हमने सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड और आजाद हिंद फौज से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है हिस्ट्री ऑफ 23 अक्टूबर में डॉक्टर कार्ल कॉरी और डॉक्टर गेटी कॉरी से रिलेटेड। तो ये दोनों हस्बैंड वाइफ थे और इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया था 1947 में। Husband and wife doctor Carl Cori and doctor Gerty Cori became first spouse to be awarded a joint Nobel Prize. They received Nobel in medicine. पति और पत्नी डॉक्टर कार्ल कॉरी और डॉक्टर गैरेटी कोरी संयुक्त नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले पति पत्नी बने थे। और इन्हें किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था? तो इन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था for helping us understand how cells use food and convert it to energy through a cyclical process in the muscles. इन्हें नोबेल पुरस्कार इसलिए मिला था क्योंकि इनके द्वारा ये बताया गया था कि किस प्रकार से सेल्स के द्वारा फूड का अर्थात भोजन का उपयोग किया जाता है और किस प्रकार से उस भोजन को एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है एक साइक्लिकल प्रोसेस जो कि मसल्स में होता है उसके द्वारा। और इनके द्वारा जो लैंडमार्क कार्बोहाइड्रेट रिसर्च की गई थी उसके बाद ही जो डायबिटीज होता है उसके ट्रीटमेंट का डेवलपमेंट हो सका, उसके ट्रीटमेंट का विकास हो सका। तो इसी के चलते इन्हें 1947 में नोबेल प्राइज मिला था मेडिसिन के क्षेत्र में। इसके साथ ही आपको ये ध्यान रखना है कि डॉक्टर गैरेटी कॉरी, जिनका पूरा नाम था डॉक्टर गैरेटी थेरेसा कॉरी, ये फर्स्ट अमेरिकन वुमेन थी जिन्हें साइंस के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। She was first American women Nobel laureate in science. विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली ये पहली अमेरिकी महिला थी, तो ये भी इनके संबंध में महत्वपूर्ण है। इसके बाद अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी से रिलेटेड, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी से रिलेटेड। तो 1956 में आज के दिन अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के कानून को मंजूरी दी गई थी। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि 1956 में इस कानून को आज के दिन मंजूरी दी गई थी, लेकिन इसे स्थापित किया गया था 29 जुलाई 1957 में। The statute of International Atomic Energy Agency was approved on 23 October 1956 and it came into force on 29 July 1957। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का जो कानून है वो लागू कब हुआ था, तो वो हुआ था 1957 में। ये सन आपको ध्यान रखना है, इसमें कंफ्यूजन हो सकता है। तो यहाँ पर अगर हम इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के बारे में बात करें तो ये एक इंटर गवर्नमेंटल फोरम है जिसे कॉरपोरेशन के लिए बनाया गया है, जिसे न्यूक्लियर फील्ड का जो क्षेत्र है उस क्षेत्र में पूरे विश्व में वर्ल्ड वाइड साइंटिफिक और टेक्निकल कॉपरेशन के लिए बनाया गया है। इसे स्टैब्लिश किया गया था एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन के रूप में 1957 में। The prime objective of the forum is to work for the safe, secure and peaceful utilization of nuclear science and technology. अर्थात इस फोरम का उद्देश्य है परमाणु विज्ञान और प्रौद्योगिकी का सुरक्षित और शांतिपूर्ण उपयोग करना। एक question international atomic energy agency से संबंधित ये पूछा जाता है कि इसका जो आइडिया है वो शुरू कहाँ से हुआ था। तो ये एग्जिस्टेंस में आया था जब यूएस प्रेसिडेंट आइसहोवर्स के द्वारा एक स्पीच दी गई थी। उस स्पीच का नाम था atoms for peace. US president Eisenhower के द्वारा ये एटम्स फॉर पीस जो स्पीच थी वो दी गई थी यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में 1953 में। ध्यान रखना है 1953 में ये स्पीच दी गई थी और इस स्पीच में बात की गई थी optimization of nuclear energy and to accelerate and enlarge the contribution of atomic energy to peace, health and prosperity throughout the world. अर्थात इस स्पीच में बात की गई थी कि जो न्यूक्लियर एनर्जी है, जो परमाणु ऊर्जा है, उसे किस प्रकार से बढ़ावा दिया जा सकता है और किस प्रकार से इस एटॉमिक एनर्जी का जो यूज है वो शांतिपूर्ण तरीके से स्वास्थ्य के लिए और विश्व की समृद्धि के लिए किया जा सकता है। तो इससे जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है उसका एग्जिस्टेंस जो है वो आगे बढ़ा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है आईएईए का हेडक्वार्टर है वियना में। वियना कहाँ पर है? वियना है ऑस्ट्रिया में।
तो इसका हेडक्वार्टर है वियना में। इसके साथ ही IAEA जो है उसकी तीन मेन बॉडीज है। वो तीन मेन बॉडीज है सेक्रेटरिएट, जनरल कॉन्फ्रेंस और बोर्ड ऑफ गवर्नर्स। इसके साथ ही ये IAEA रिपोर्ट करता है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल अर्थात संयुक्त राज्य सुरक्षा परिषद और यूएन जनरल असेंबली अर्थात संयुक्त राज्य सामान्य सभा को। इसके साथ ही IAEA से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसे 2005 में नोबेल पीस प्राइज अर्थात नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। IAEA and its director general won Nobel Peace Prize in 2005। IAEA और इसके डायरेक्टर जनरल को वर्ष 2005 में नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था और वो जो जनरल डायरेक्टर थे उस समय वो थे मोहम्मद एल बैराडी। तो इस तरीके से हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी से रिलेटेड। इसके बाद में अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। 23 अक्टूबर की हिस्ट्री में नेक्स्ट पॉइंट है बोरिस पैटर्सनैक से रिलेटेड। बोरिस पैटर्सनैक जो है वो एक रशियन पोइट है, अर्थात ये एक रूसी कवि है और इनकी एक संरचना है डॉक्टर जिवागो। डॉक्टर जिवागो के लेखक और रूसी कवि हैं बोरिस पैस्टरनैक और इन्हें आज के दिन 1958 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नोबेल पुरस्कार जीता था इन्होंने 1958 में साहित्य के क्षेत्र में, लेकिन इनके द्वारा ये जो नोबेल पुरस्कार है इसे स्वीकार नहीं किया गया था। तो आपको ध्यान रखना है, साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था इन्हें, लेकिन इनके द्वारा इस पुरस्कार को स्वीकार नहीं किया गया था। तो इसी तरीके से अगर जो लिटरेचर का क्षेत्र है, जो साहित्य का क्षेत्र है, उसमें हम भारत के नोबेल पुरस्कार के बारे में बात करें तो इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। And the person who got Nobel Prize in literature in India is none other than Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore को 1913 अर्थात 1913 में साहित्य अर्थात लिटरेचर के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। रविंद्रनाथ टैगोर पहले भारतीय थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और इन्हें अपना एक कलेक्शन था इनका गीतांजलि, उसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। तो इनके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, ये एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर हमारा जो डिस्कशन है वो खत्म होता है और अब हम चलते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन है, साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार से इनकार करने वाले लेखक कौन थे? The writer who refuse the Nobel Prize for literature was. तो इसके बारे में हमने अभी डिस्कस किया, ये थे बोरिस पैटर्सनैक। इसके बाद में नेक्स्ट है, पेले किस खेल से संबंधित है? Pele is related to which sports. तो इनके बारे में अभी हमने देखा कि ये फुटबॉल के क्षेत्र से संबंधित है और ये वर्ल्ड के फेमस फुटबॉलर हैं जो कि ब्राजील से हैं। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है, Who established Forward Bloc? Forward Bloc की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? So it was established by Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी 1939 में और उस समय ये कांग्रेस से और महात्मा गांधी से अलग हो गए थे। इससे पहले 1938 में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में the IAEA and its Director General won the Nobel Peace Prize in 2005. Who was the Director General? IAEA और इसके जो महानिदेशक थे उनने 2005 में नोबेल शांति पुरस्कार जीता था। तो वो महानिदेशक कौन थे ये हमने अभी डिस्कस किया, वो थे मोहम्मद अल बारदेई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the first American women Nobel laureate in science? विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली अमेरिकी महिला कौन थी? तो ये थी डॉक्टर गैरेटी कोरी। आपको ध्यान रखना है इनके द्वारा अपने हस्बैंड के साथ में नोबेल पुरस्कार जीता गया था और ये पहले हस्बैंड वाइफ बने थे साथ में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the founder of Azad Hind Fauj? Azad Hind Fauj के संस्थापक कौन थे? तो हमने देखा था कि इसमें कंफ्यूजन रहता है सुभाष चंद्र बोस, रासबिहारी बोस और मोहन सिंह के बीच में। तो मोहन सिंह आपको ध्यान रखना है आजाद हिंद फौज के संस्थापक थे। इसके बाद में रासबिहारी बोस के द्वारा आजाद हिंद फौज की कमान सुभाष चंद्र बोस को दे दी गई थी और सुभाष चंद्र बोस के द्वारा आजाद हिंद फौज का पुनर्निर्माण किया गया था। तो यहाँ पर हमारा आज का डिस्कशन खत्म होता है। Thank you so much for today's discussion. I hope you like the session. Please like, share and subscribe to our channel. Thank you so much for your kind attention. Stay happy, stay safe.